हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो दोस्तों, लेखपाल रिजल्ट से रिलेटेड तीन महत्वपूर्ण अपडेट हैं जो कि हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। साथ ही साथ तेईस फरवरी को लखनऊ बेंच में सुनवाई होनी है, वहाँ से कितने चांसेज हैं उस केस की सुनवाई होने के, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो से अंत तक जुड़े रहें जिससे कि आपके सभी पॉइंट क्लियर हो सकें। और दोस्तों, आप सभी से कहना चाहेंगे कि हमारे चैनल के माध्यम से आपको केवल ऑथेंटिक अपडेट ही दिए जाते हैं, तो जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, सबसे पहला जो अपडेट है वो ये है कि उत्तर प्रदेश लेखपाल संघ की तरफ से लेखपाल रिजल्ट को लेकर के पत्राचार के माध्यम से मांग की गई है और उन्होंने अध्यक्ष महोदय जी को पत्र लिखा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के लखनऊ को। विषय है कि राजस्व लेखपाल भर्ती 2022 का परीक्षा परिणाम घोषित करने एवं वर्तमान रिक्तियों की भी शीघ्र भरने के विषय में। और उन्होंने पत्र में लिखा है कि प्रदेश में लेखपालों के तीस हज़ार प्लस पदों के सापेक्ष लगभग पचास परसेंट पद रिक्त हैं और एक एक लेखपाल दो तीन हलकों का अतिरिक्त प्रभार रखने को विवश है और खतौनी निर्माण, अंश निर्धारण आदि कार्यों के साथ साथ अन्य विभागों के कार्यों का भार भी लेखपालों पर बढ़ता जा रहा है और वहीं लेखपालों की संख्या लगातार घटती जा रही है। और उन्होंने ये भी लिखा है कि इकतीस जुलाई 2022 को लेखपाल भर्ती की जो परीक्षा आयोजित की गई थी, मुख्य परीक्षा, उसमें उसका परिणाम शीघ्र से शीघ्र घोषित करने की कृपा करें जिससे कि राजस्व विभाग को आठ हज़ार लेखपाल मिल सकें। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि पाँच हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया भी शीघ्र शुरू करने की मांग है। तो आप देख सकते हैं कि लेखपाल भर्ती के रिजल्ट को लेकर के लेखपाल संघ की तरफ से भी लगातार आयोग पर दबाव बनाया जा रहा है और यहाँ पर पत्राचार के माध्यम से भी रिजल्ट को लेकर के मांग की है। दोस्तों, वहीं जो दूसरी अपडेट है लेखपाल रिजल्ट से रिलेटेड वो ये मिल रही है कि 20 फरवरी यानी कि कल लेखपाल भर्ती से जुड़े छात्र आयोग के कार्यालय जाएंगे और वहां पर शांतिपूर्ण तरीके से सचिव जी के सामने अपनी बात रखेंगे और निवेदन करेंगे कि लेखपाल का रिजल्ट जल्दी से जल्दी जारी किया जाए। तो देखते हैं सचिव जी से मुलाकात के बाद रिजल्ट को लेकर क्या अपडेट मिलती है। और दोस्तों, तीसरी जो महत्वपूर्ण अपडेट है वो आप सभी जानते होंगे कि काफ़ी समय पहले जानकारी मिल रही थी कि अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट वाला केस डिस्पोज हो जाएगा तो लखनऊ बेंच वाला केस भी डिस्पोज होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट वाला केस आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लगभग उसी पे जो है कुछ फैसला आ सकता है। लेकिन आप सभी जानते होंगे कल हमने एक वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि हम रिजल्ट पर जब तक कोई ऑथेंटिक अपडेट आपको नहीं दे सकते जब तक कि लखनऊ बेंच वाला केस डिस्पोज नहीं हो जाता, क्योंकि भले ही इलाहाबाद हाई कोर्ट वाला केस डिस्पोज हो चुका है, लेकिन अगर लखनऊ बेंच वाला केस चल रहा है और उसमें कोई बदलाव की स्थिति होती है क्वेश्चन में, तो आयोग को फिर से रिजल्ट बनाना पड़ेगा, जिसको लेकर के काफ़ी परेशानी होती है। तो आयोग चाहेगा कि लखनऊ बेंच वाला भी केस डिस्पोज होने के बाद ही रिजल्ट पर काम किया जाए। तो दोस्तों, यहाँ पर जो लखनऊ बेंच वाले केस से रिलेटेड जो जानकारी मिल रही है वो ये है कि हो सकता है कि 23 फरवरी को आपके केस की सुनवाई हो जाए, क्योंकि आप सभी देख रहे हैं काफ़ी टाइम से लगातार पास ओवर आ रहा है और हो सकता है कि इस बार इसकी सुनवाई हो जाए और 23 फरवरी को ही इसकी अंतिम सुनवाई भी हो। तो, तो दोस्तों, यहाँ से ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि अगर 23 फरवरी को इस केस की सुनवाई हो जाती है और इस केस को डिस्पोज कर दिया जाता है तो आपका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि मार्च के महीने में आपको देखने के लिए मिल सकता है।
और ये भी कह सकते हैं कि within ten to fifteen days case को डिस्पोज होने के बाद आपका रिजल्ट आपके लिए देखने के लिए मिल सकता है। और इस बीच अगर कोई नई जानकारी मिलेगी तो तेईस फरवरी की सुनवाई के बाद हम आपको तुरंत अपडेट करेंगे। तब तक के लिए आप इतना ही समझें कि अब आपके lekhpal रिजल्ट को आने की मार्च के महीने में बहुत ही संभावनाएं बन रही हैं। हो सकता है कि मार्च में होली के आसपास ही आपको आपका रिजल्ट देखने के लिए मिल जाए। तो दोस्तों इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दें। वीडियो से अंत तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।